हेलो फ्रेंज मैं राहुल जैन नमोकार गेमिंग वाल चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों मुझे पता है कि बहुत दिनों बाद आप लोगों के लिए गेमिंग न्यूस का एपिसोड लेकर आया हूँ मेरे पास companies के तुरू की भी आने लगी है गेम की जैसे Ubisoft कंपनी है, Capcom कंपनी है, बदा ही नेम को है तो जो भी games वगरा की की आती है तो उनके कुछ code भी मैं time to time वहाँ पर provide कराते रहता हूँ अभी last मैंने beyond good and evil 20th anniversary edition का मैंने वहाँ पर PS5 code provide कराया था तो उनमें से जो भी लखी राज जिसने सबसे पहले उस game को claim कर लिया, उसकी बल्ले बल्ले हो गई तो आप भी this opportunity को grab कीजिए, तो वहाँ पर मैं time to time बहुत अच्छे अच्छी games के giveaway आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा आप आते हैं सबसे पहली news पर, तो सबसे पहली news की शुरुवात हम करते हैं इस बात से, कि आप जानते हैं कि PS Plus के इंदर कोई बहुत बढ़िया गेम तो हमें मिलती नहीं है, इस बार की game भी हमें पता है, मन्तली उन्होंने क्या दी थी, उसके बारे में मैं बात नहीं करू आपको एक-एक करके देखने को मिल जाएंगी, शायद हो सकता है वो और भी games Call of Duty के उसके अंदर include कर दे हैं अभी से, नहीं तो जब तक हमारी Call of Duty Black Ops 6 release होगी, तब तक आपको वो सारी games इसके अंदर मिल जाएंगी, इसके लाब आपको ये भी पता होगा कि Call of Duty Black Ops 6 का जो बीटा वर्जन release हो रहा है, तो उसका जो early access है, वो सिर्फ उन लोगों को दिया जा रहा था, जिनोंने game pre-order कराई है, लेकिन जो game pass में तो जब आपको free ही मिले की game, तो उसमें pre-order कराने की तो कोई requirement नहीं है, तो early access का फाइदा Xbox users ले पाएंगे, तो मैं भी इस बार जो Call of Duty खेलूँगा Black Ops 6, वो Xbox पर ही खेलूँगा Series X पर, और early access का जो उसका बीटा वर्जन है, उसके भी हम मजे लेंगे, तो आप लोग live streaming में जरूर आईएगा, इसके साथ साथ आप लोगों के लिए बी good news है, कि Xbox Series X पर 10,000 रुपे का used discount चल रहा है flip card पे, मुझे नहीं पता आ लगबग 10,000 रुपे का discount मिल गया है, भाई 45,000 रुपे से कम तो हो, आपको gray market में भी शायद Series X देखने को नहीं मिलेगा, और 40,000 रुपे का अगर आपको flip card पे मिल रहा है, with bill मिल रहा है, तो मुझे नहीं लगता है से अच्छी कोई deal होगी, एक बार जाकर आप offer चेक कर ल and new design भी वो दिखा देंगे, वैसे time to time, design आते रहते हैं, अभी भी एक PS5 Pro का design आया है, उसमें भी बताया है कि advance ray tracing होगी, यह होगा वोगा, मोटा मोटी लेकिन मुझे यह पता चलता है कि 4K60 FPS पर जो game अभी हमारी run नहीं होती, वो आपकी PS5 Pro पर हो जाएगी, बस यही major आप को speed में भी improvement देखने को मिलेगी, और एक major difference मिलेगा storage में, जो की हम जानते हैं कि अभी लगबग 800 GB का space आपको मिलता है, तो शायद वो PS5 Pro में आपको 1.5 TB से लेका 2 TB तक का space प्रोवाइट करा सकते हैं, अब उसके price को लेकर भी बहुत सारी बाते चलती है, कोई कहता है इतना 2 TB का storage होना चाहिए, बहले ही company हमसे 50,000 रुपे चार्ज करें, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम हम उसमें गेम तो लोड कर पाएंगे, अभी मेरे पास सबसे पुराने वाला वर्जाने, उसके इंदर मुझे कोई भी बड़ी गेम इस्टोल करनी पड़ती है, तो प यहां पर नए DualSense की भी बात की जारी है, वैसे यह तो fan-made poster है, और यहां पर दो बटन आप देख सकते हैं, साइड में दिये हैं, तो देखो यार यह बात उमें शूर्टी ही सा कह सकता हूं कि PSY का अगर कोई नया controller ऐसा आया भी, तो इसके बटन यहां पर तो बिल्कुल भ देखें, तो उन बटन को यूज करने का कोई sense दिखाई नहीं देता, बाकी ठीक है, यह पोस्टर उन्होंने दिया है, यहां पर fan-made, कुछ ना कुछ लोग creativity करते रहते हैं, तो आपको वैसा देखने में कैसा लागा comment करके जरूर बताईएगा, इसके साथ साथ जो हमारी PS Plus की Deluxe की membership है, उसके अंदर यहां पर PSP और PS2 के titles भी upgrade कर दिये गए हैं, यानि कि उनकी list को थोड़ा enhance कर दिया गया है, आप देख सकते हैं आपर कौन-कौन से title को add किया गया है, वैसे आप और कौन-कौन सी game खेलना चाहते हो PS2 की, वैसे Urban Region ये game है, God Hand ये game है, तो मुझे पत PS Star होता क्या, और ये इंडिया में कब तक launch होगा, तो पहले तुम आपको बता दो, ये PS Star है, ये एक तरह से उन लोगों के लिए सबसे ज्यादा beneficial है, जो daily gaming करना पसंद करते हैं, मतलब hardcore fan नी होते, कि अगर हम कोई game की disc ले आये, कोई game हमने purchase की है, digitally है, physically, तो उसे हम पूरा ज़्यादा gaming करें, ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ ये गंटा खेला रख दिया, तो आपको एक तरह से boost करने के लिए, कि आगर आपने कोई game ली है, तो आप उसमें platinum trophy अचीव करो, और उस platinum जितनी आपके पा platinum trophy होगी, gold trophy होगी, तो उससे आपके कुछ points बनेंगे, और उन points से ह होगा क्या, कि आप digitally कोई भी game purchase कर पाएंगे, तो बहुत जादा benefit वाली बात कुछ नहीं है, उन लोगों के लिए जो casual gaming करते हैं, लेकिन जो gaming के बहुत बड़े कीडे हैं, जो trophy hunter है, उन्हें इस scheme जरूर फायदा देगी, अब ये इंडिया में कब loan चोगी, इसके बारे में कहना कुछ भी जदबाजी है, next point पर दोस्तों मैं बात करूँगा Double Dragon game के बारे में, जो हमारी childhood game है, और मैं कहूँगा, हमारी favorite game हो में से एक है, तो Double Dragon मैं NES से खेलते आ रहा हूँ, 1, 2, 3, मैंने तीनों पार्ट खेले हैं, उसके बाद भी time to time इसकी game release होती रही, आप PlayStation पर भ बात करेंगे टेकन 8 गेम के बारे में, तो जैसे कि आप जानते हैं, टेकन 8 का जो सीजन वने, उसमें हमें चार करेक्टर मिलने वाले हैं, जिसमें पहला करेक्टर में AD मिल चुका है समर में, और दूसरा करेक्टर में मिलेगा 25 जुलाई से, जिसका नाम है Lydia, वैसे इसका gameplay आपको नमोकार गेमर चैनल पर देखने को मिल जाएगा, इसके साथ इन्हों ने आपको थड़ करेक्टर भी रिवील कर दिया, जिसका नाम है Hiyaichi, तो Hiyaichi को हम सभी लोग बहुत जादा मिस कर रहे थे, टेकन 8 जब लोइन चुई थी उस टेम पर भी मैंने बात कही थी कि Hiya Hiyaichi को जरूर देंगे किसी ना किसी DLC में, और वो इतनी जल्दी देंगे, यह मुझे भी नहीं पता था, तो Hiyaichi आपको थर्ड DLC करेक्टर के रूप में देखने को मिलेगा, वो मिलेगा आपको शायद ऑक्टोबर तक, और उसके बाद दिसंबर तक ही एक और करेक्टर को लो जिन्होंने बाद में DLX एडिशन पर चीस किया है, वो 25 जुलाई से या जो भी इसकी ओफिशल रिलीश टेट होगी, तो उसी डेट को खेल पाएंगे, तो जैसे आट 24 जुलाई है, मैं आज से इस करेक्टर को खेल सकता हूँ, वैसे बाई चुलाई से ही मुझे एक करेक् इस फिल्म के इन कंट्रोलर की, तो X-Box की दो कंट्रोलर मैंने शायद पहले भी आपको बताया था, अब यहाँ पर यह पूरी तरह से रिवील हो गए है, यानि कि जो इस फिल्म के जो लीड इस्टार कास्ट है, उन्होंने अपने हाथों में इन कंट्रोलर को लिया है, उनक को इंपोर्ट करके मंगाए और आपको मेहने प्राइस में दे, तो वो यह जरूर हो सकता है, बाकी जहां तक मुझे लगता है, एक कंट्रोलर का प्राइस मिनिमम मिनिमम आपको 10,000 रुपे तक देखने को मिलेगा, बाकी मैं तो यह कहूँगा कि जो भी हाड़कोर फैन है, एक्सबोक्स, जिनके पास है और जो एक वनला लिमिटेड एडिशन के शोकीन होते है न, जैसे हम आख अलेक्टर एडिशन रखते हैं गेम्स का, तो उनके लिए तो 10,000 रुपे मेरे साब से ज़्यादा मेटर नहीं करते, हाँ अगर आपको यह दो कंट्रोलर की डील 15,000 र लीक आ रही है, rumors आ रहे है, जब भी company को कुछ ऐसा देना होता है न, तो उसकी hype बढ़ाने के लिए ऐसा कुछ न कुछ करती रहती है, कहीं कुछ उसकी maze leak करा दी, कुछ ऐसा करा दिया, जिससे उसकी hype बनी रहे, यह जितनी भी चीज़े leak होती है, तो आप ऐसा कभी मत समझन भी करता हूं मुझे पता है बहुत सारी फिल्मों का negative review इसी बज़े से कराया जाता है कि जिससे उसे publicity मिले तो negative publicity को भी publicity माना जाता है तो ऐसा ही आप GT6 के बारे में अगर कोई rumors आ रहे निकल के है कुछ भी आ रहा है तो आप ये समझ लो कि बहुत जल्द आपको कुछ बड़ा खुलासा होगा और अब last point पे दोस्तों हम बात करेंगे God of War game की trilogy के बारे में जिसके बारे में मैं पहले भी बात कर चुका हूँ लेकिन मैंने आपको बताया था कि शायद आपको first part देखने को मिरे बट आप सुनने में यह आया और यह बहुत ही strongly rumors है कि God of War की पूरी trilogy आपको PS5 पर देखने को मिलेगी जिसे remake किया जा रहा है शायद वो third part को remaster करेंगे क्योंकि third part के graphics बहुत ही अच्छे थे तो मुझे नहीं लगता कि उसे remake करने की जरूरत है अगर वो remake करते है तो इस बहुत ही अच्छी बात है बाकि God of War की trilogy भी शायद आपको जो next अभी PlayStation का event होगा उसके इंदर उसका teaser वगरा देखने को मिल सकता है तो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा gaming news का episode प्लीस comment करके जरूर बताइए अगर आप लोगों के कुछ सवाल हों जो आप मुझसे पूछना चाते हैं तो आप पूछ सकते हैं comment करके बाकि जाते जाते मैं फिर से आपको remind कराऊंगा कि फिलाल मुझे live streaming में आने का time नहीं मिल पा रहा है अगस्त मन से मैं थोड़ी सी consistency बनाने की कोशिश करूँ हूँ लेकिन आप फिलाल फिर भी मेरे साथ कोई game multiplayer खेलना चाते हैं मेरे साथ time to time connected रहना चाते हैं तो इस time पर मैं नमोकार gamer channel पर थोड़ा ज़्यादा active हूँ बबाई टेक केर